नमस्कार दोस्तों, मैं santosh patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम MS Word में एक list को क्रिएट करना सीखने वाले हैं। MS Word में list बनाने के कई तरीके होते हैं। आप Bullets का यूज करके list बना सकते हैं, numbering का यूज करके list बना सकते हैं, मल्टी लेवल list बना सकते हैं। इससे प्रीवियस वीडियो जो हमने अपलोड किया था उसमें हमने Bullets के माध्यम से आपको list बनाना सिखाया था। आज की वीडियो में हम नंबर का यूज करके एक नंबर वाली list क्रिएट करने वाले हैं। जो list बुलेट से बनाई जाती है उसे कहा जाता है अनऑर्डर्ड list, क्योंकि Bullets में कोई एक निश्चित ऑर्डर नहीं होता है। लेकिन यदि आप नंबर का उपयोग करके कोई list बनाते हैं तो उसे बोला जाता है ordered list या numbered list, क्योंकि नंबर में हर list आइटम का एक निश्चित ऑर्डर होता है। वन के बाद टू आता है, टू के बाद थ्री आता है। तो MS Word में list बनाने के कई तरीके हैं। इससे प्रीवियस वीडियो में जो आपने बुलेट को देखा था, बुलेट से बनाई जाती है अनऑर्डर्ड या अननंबर्ड list. आज की वीडियो में हम numbering का उपयोग करके एक ordered list या numbered list को बनाना सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं MS Word में numbering list को किस प्रकार बनाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, मुझे अपने डॉक्यूमेंट में कुछ हार्डवेयर डिवाइस की list क्रिएट करनी है, तो मैंने यहां पर हार्डवेयर एक हेडिंग दे दी है। मेरी जो list है उसमें एक डिवाइस है माउस, दूसरी डिवाइस है हमारे पास कीबोर्ड, तीसरी डिवाइस है हमारे पास पेन ड्राइव, चौथी डिवाइस है हमारे पास मॉडेम। इस प्रकार से आपके पास जो भी डिवाइस है आप सभी को अपनी list में टाइप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ बेसिक सी डिवाइसेस के नाम लिखे हैं, जैसे कि mouse, keyboard, pen drive, modem, CD, DVD. इन सभी डिवाइस का जो हेडिंग है वह है हमारी हार्डवेयर। तो हमें हार्डवेयर को हेडिंग बनाना है और mouse, keyboard, pen drive, modem, CD, DVD इन सभी को list में ऐड करना है। आपकी list में जितने भी आइटम हैं आप सभी आइटम्स को सिलेक्ट करें। हेडिंग को सिलेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि हेडिंग तो अलग दिखानी होती है, हमें केवल उतने ही आइटम को सिलेक्ट करना है जो हमारे list में ऐड करने हैं। तो हमने सभी आइटम्स को ऐड किया है। आपको होम टैब में पैराग्राफ सेक्शन में यहाँ पर numbering ऑप्शन प्राप्त होता है। आपको इस numbering ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही numbering ऑप्शन पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं हमारे सामने एक numbering list क्रिएट होकर आ जाती है। इस list में जितने भी आइटम होते हैं, जितनी भी वैल्यू होती हैं, सबका एक निश्चित ऑर्डर होता है। इसे बोलते हैं ordered list या numbered list. यदि आप बुलेट का यूज करके कोई list बनाते हैं तो उसमें कोई निश्चित ऑर्डर नहीं होता है, लेकिन numbering की list में एक निश्चित ऑर्डर होता है, इसीलिए इसे ordered list या numbered list भी कहा जाता है। अभी हमने सिंपल numbering का यूज किया था, जिसमें हमें वन टू थ्री की numbering प्राप्त हुई है। यदि आप इस numbering के बाजू में जो ड्रॉप डाउन आ रहा है, एरो आ रहा है, इस पर क्लिक करते हैं तो आपको कई प्रकार के नंबर फॉर्मेट प्राप्त होंगे। आपने जो अभी रिसेंटली यूज किया था वन टू थ्री, आप यहां से वन टू थ्री को ब्रैकेट के साथ यूज कर सकते हैं, रोमन वन टू थ्री का यूज कर सकते हैं, कैपिटल एबीसीडी का यूज कर सकते हैं नंबर के लिए, स्मॉल एबीसीडी का यूज कर सकते हैं। तो आप यहां देख सकते हैं आपको नंबर के कई प्रकार के फॉर्मेट दिए गए हैं। आपको अपनी list में जो भी नंबर फॉर्मेट यूज करना है आप उसको यहां से सिलेक्ट कर सकते हैं, वही नंबर फॉर्मेट आपकी list में शो हो जाएगा। यहां पर कई प्रकार के आपको नंबर फॉर्मेट दिए गए हैं ड्रॉप डाउन में, आपको जो भी यूज करना है आप अपने अनुसार कर सकते हैं। यहां पर कई प्रकार के नंबर फॉर्मेट आपको दिए गए हैं। यह सभी बेसिक नंबर फॉर्मेट हैं। इनके अलावा भी आप कुछ स्पेशल टाइप के नंबर फॉर्मेट यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपको डिफाइन न्यू नंबर फॉर्मेट पर जाना होता है। यदि आप डिफाइन न्यू नंबर फॉर्मेट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक डिफाइन न्यू नंबर फॉर्मेट का डायलॉग बॉक्स आ जाता है। यहां पर आपको कई नंबर स्टाइल प्राप्त होती हैं, जैसे कि आप वन टू थ्री का यूज कर सकते हैं, रोमन का यूज कर सकते हैं, अल्फाबेट एबीसीडी का यूज कर सकते हैं, इसी प्रकार से फर्स्ट सेकंड थर्ड भी यूज कर सकते हैं। यहां पर आपको कई प्रकार के नंबर फॉर्मेट प्राप्त होंगे। वन टू थ्री को आप वर्ड्स में लिख सकते हैं। यहां पर आपको कई प्रकार के नंबर फॉर्मेट प्राप्त होंगे। आप यदि हिंदी की list बनाना चाहते हैं का खा गा, तो भी यूज कर सकते हैं। यहां से आप देख सकते हैं नंबर के कई फॉर्मेट हमें यहां पर प्राप्त हो जाते हैं। यह विंडो कहां से ओपन होती है, कहां से हम इन नंबर की list को देख सकते हैं। आपको numbering के बाजू में ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है और जाना होता है डिफाइन न्यू नंबर फॉर्मेट पर। आप यहां पर अलग-अलग स्टाइल के कई नंबर फॉर्मेट देख सकते हैं और जो भी आपकी आवश्यकता है, जो भी आपको अच्छा लगता है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहां से ये वाला नंबर फॉर्मेट सिलेक्ट कर रहा हूं, first second third. By default जो हमारा नंबर का अलाइनमेंट है वो यहां पर दिया जा रहा है राइट। आप अपने नंबर का अलाइनमेंट भी चेंज कर सकते हैं। नंबर को आप लेफ्ट साइड दिखाना चाहते हैं, सेंटर में दिखाना चाहते हैं या राइट में दिखाना चाहते हैं, तो जो आपका नंबर है वह आइटम के साथ, वैल्यू के साथ कहां पर दिखाना चाहते हैं ये भी आप सेट कर सकते हैं। यहां पर आपको हर नंबर में यह अलाइनमेंट सेट करने की सर्विस प्रोवाइड की जाती है। आपको जो भी अलाइनमेंट सेट करना है आप अलाइनमेंट भी सेट कर सकते हैं और लास्ट में आपको ओके करना होता है। तो आप देख सकते हैं मैंने जो नंबर फॉर्मेट अभी सिलेक्ट किया था वही नंबर फॉर्मेट हमारी list में शो होने लगा है। आप MS WORD में list को क्रिएट करने के लिए Bullets का उपयोग कर सकते हैं, numbering का उपयोग कर सकते हैं। numbering में भी यहाँ पर आपको कई प्रकार के फॉर्मेट ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके प्राप्त हो जाते हैं। साथ ही साथ आप कोई स्पेशल टाइप की numbering यूज करना चाहते हैं तो डिफाइन न्यू नंबर फॉर्मेट पर जाएं। यहाँ पर आपको कई प्रकार के नंबर फॉर्मेट प्राप्त होते हैं। आप जो भी नंबर फॉर्मेट यूज करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करें और यहाँ से ओके कर दें। तो आप देख सकते हैं नंबर फॉर्मेट का जो list की जो numbering है वही नंबर फॉर्मेट में शो होगी जो आप सिलेक्ट करेंगे।
तो आज की वीडियो में हमने MS Word में एक numbering list को क्रिएट करना सीखा। आप इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखिए, उपयोग करके देखिए। कोई क्वेश्चन आता है, कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।